ग्रीन हाउस प्रभाव, green house effect, जिसको हम हरित गृह प्रभाव भी कहते हैं, साथ ही ग्लोबल वार्मिंग, वैश्विक उष्मीकरण और ग्रीन हाउस गैसें कौन-कौन सी है, इस पर हम चर्चा करते हैं। क्या है ग्रीन हाउस प्रभाव? वास्तव में क्या होता है कि जो सूर्य का प्रकाश हमारे पृथ्वी के निचले वायुमंडल में प्रवेश करता है, तो वो जो सूर्य का प्रकाश पृथ्वी तक पहुंचता है वो अधिकांशतः कैसा प्रकाश है? दृश्य प्रकाश है। और जब ये दृश्य प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचता है तो पृथ्वी के गर्म होने से पृथ्वी से जो उत्सर्जित विकिरण होते हैं वो विकिरण होते हैं अवरक्त विकिरण, और अवरक्त विकिरणों में गर्म करने का गुण पाया जाता है। ये पृथ्वी का निचला वायुमंडल इन अवरक्त विकिरणों के अधिकांश भाग को परावर्तित कर देता है। तो इसके परावर्तित कर देने से हमारी जो पृथ्वी है उसके उसका जो वायुमंडल है उस वायुमंडल में तापमान में वृद्धि होने लगती है। और ये जो तापमान में वृद्धि है, ये तापमान में जो वृद्धि है पृथ्वी के निचले वायुमंडल में, इस तापमान में वृद्धि को ही हम कहते हैं कि ये वैश्विक तापमान में वृद्धि हुई है, ये ग्लोबल वार्मिंग है। और ये जो इफेक्ट है, इस इफेक्ट को हम कहते हैं green house effect या हरित गृह प्रभाव। एक्चुअली क्या होता है कि यहाँ निचले वायुमंडल में ऐसा क्या है कि ये अवरक्त विकिरण यहाँ से परावर्तित हो जाते हैं। यही सब बात जो हमारी ग्रीन हाउस गैसेज हैं उनके बारे में हमें एक नई बात ये पता चली कि हम जो गैसों का उत्सर्जन करते हैं जिन्हें ग्रीन हाउस गैसेस कहा जाता है पृथ्वी से, वही इस निचले वायुमंडल से अवरक्त विकिरणों के अधिकांश भाग को परावर्तित करती है और ये ग्लोबल वार्मिंग का कारण है। तो क्या है ग्रीन हाउस प्रभाव? कि जब वायुमंडल के अंदर मुख्य रूप से CO2, carbon dioxide और कुछ अन्य गैसें जैसे मीथेन, नाइट्रस ऑक्साइड, क्लोरोफ्लोरोकार्बन, इनकी जब सांद्रता बढ़ जाती है मानवीय क्रियाकलापों के द्वारा अन्य कारणों से, तो पृथ्वी के वायुमंडल का ताप बढ़ने लगता है। अब उसका कारण हम समझ गए कि वो ताप क्यों बढ़ेगा, क्योंकि ये यहाँ क्या करती है कि पृथ्वी के निचले वायुमंडल में ये जो गैसें हैं जिनको हमने ग्रीन हाउस गैसेस कहा है, मुख्यतः carbon dioxide, methane, nitrous oxide, chlorofluorocarbon, तो ये, और इसमें मुख्य रूप से कौन है? कार्बन डाइऑक्साइड। तो ये कंबल के समान क्या करती हैं कि ये अवरक्त विकिरणों को यहाँ पृथ्वी के निचले वायुमंडल में वापस से क्या करती है? परावर्तित करती है।
तो अवरक्त विकिरणों में गर्म करने का गुण होता है। तो ये जो परावर्तित अवरक्त विकिरण है, इससे पृथ्वी के वायुमंडल का ताप क्या होता है, बढ़ने लगता है। और ये ठीक वैसा ही है जैसे अगर हम ठंडे मौसम के अंदर उष्णकटिबंधीय पौधों को रखने के लिए कांच की दीवार और छत बना दें, कांच की ही दीवार बना दें और कांच की ही छत बना दें, तो अंदर का ताप बढ़ जाता है। तो ये जो अंदर का ताप बढ़ता है इसे हम बोलते हैं पौधा घर प्रभाव, है ना। तो ये ये जो होता है इसे हम पौधा घर कहते हैं और इसे पौधा घर प्रभाव कहते हैं। तो ये जो घटना है ये पूरी मिलाकर कहलाती है green house effect, जिसमें पृथ्वी के निचले वायुमंडल में तापमान में क्या होती है या पृथ्वी का वायुमंडल क्या होता है, गर्म होने लगता है। तो ये है ग्रीन हाउस प्रभाव। और ये जो गैसें जिनका हमने नाम लिया, carbon dioxide, methane, nitrous oxide, chlorofluorocarbon आदि जितनी गैसें हैं, ये सब जो है कहलाती है ग्रीन हाउस गैसेस। और हमने यहाँ ये भी समझ लिया कि ये जो ग्रीन हाउस गैसेस हैं ये पृथ्वी से ऊष्मा को पृथ्वी के वायुमंडल से बाहर जाने से क्या करती हैं, रोक देती हैं। तो ये वायुमंडल में ग्रीन हाउस गैसों की ये जो वृद्धि है, इससे तापमान में क्या होती है, वृद्धि होती है और ऊष्मा लगातार बढ़ रही है। तो ये एक्चुअली ये अवरक्त विकिरणों में का ये ऊष्मीय प्रभाव है जिससे ऊष्मा बढ़ रही है और ताप बढ़ रहा है, और यही वैश्विक ऊष्मीकरण या ग्लोबल वार्मिंग कहलाता है। अब ये ग्लोबल वार्मिंग का अलार्म जो है क्या करता है, इसे हमें देखना है। तो देखें कि वैश्विक ऊष्मीकरण या ग्लोबल वार्मिंग के क्या कारण हो सकते हैं। हमने क्या किया, अंधाधुंध पेड़ों की कटाई की। अब अंधाधुंध पेड़ों की जब हमने कटाई की तो क्या हुआ, शहरीकरण के नाम पर हमने पेड़ काटे और शहरीकरण के नाम पर ही कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में वृद्धि हो रही है। कार्बन डाइऑक्साइड तो मुख्य मुख्यतः मुख्य ग्रीन हाउस गैस है जो ग्लोबल वार्मिंग को बढ़ा रही है। अब हमने ये पेड़ काटे तो कार्बन डाइऑक्साइड को कंट्रोल कौन करेगा, क्योंकि जो पेड़ पौधे हैं वो कार्बन डाइऑक्साइड को नियंत्रित करने का काम करते हैं, हम जानते हैं प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में। तो फिर ऐसे में ग्लोबल वार्मिंग का एक कारण यह भी हो सकता है। दूसरा ग्लोबल वार्मिंग का जो हमारा कारण है मुख्य रूप से वो है हमारे उद्योगों की चिमनियों से निकलने वाला धुआं, जिस धुआं धुएं के अंदर क्या है कि ये जो ऑक्साइड्स हैं नाइट्रोजन के, ये उसके अंदर मौजूद होते हैं और साथ ही उसके अंदर कार्बन मोनोऑक्साइड वगैरह भी होते हैं। और ये जो है वाहनों से निकलने वाला जो धुआं है, तो हमने ये समझा कि लगातार पेड़ों की कटाई या वनोन्मूलन, जैव ईंधन और जीवाश्म ईंधन जैसे कोयला, पेट्रोलियम आदि का अपूर्ण दहन, वाहनों और फैक्ट्रियों से निकलने वाला धुआं और सीमा से अधिक उर्वरकों और रासायनिक खाद का उपयोग, ये जो है वैश्विक उष्मीकरण या ग्लोबल वार्मिंग के कारण है। अब इससे हुआ क्या या इस ग्लोबल वार्मिंग से क्या नुकसान हो रहा है? तो इस ग्लोबल वार्मिंग, जैसा कि नाम से पता चल रहा है, वैश्विक उष्मीकरण, तो विश्व के तापमान में तीव्र वृद्धि हो रही है। अब तीव्र वृद्धि हो रही है तो डेफिनेटली जीव स्वास्थ्य पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा, लोगों के रहने लायक ये टेम्परेचर नहीं हो रहा है, तो ये समय के साथ साथ और बढ़ता चला जाएगा। अच्छा, समुद्री जल स्तर में वृद्धि हो रही है तो डूब के खतरे बढ़ रहे हैं। अब समुद्री जल स्तर में वृद्धि क्यों हो रही है? क्योंकि बर्फ़ पिघल रही है, ग्लेशियर्स के पिघलने से उत्पन्न खतरे, नदियों में बाढ़ आना, ये सारा है। और आसपास के जो देश प्रदेश हैं वो भी डूब रहे हैं, तो ये या डूबने की नौबत आ चुकी है, तो ये भी वैश्विक उष्मीकरण के नुकसान है। पेयजल संकट और जल की स्थिति बेहद संकट में आ जाने वाली है। कुछ सालों में वैश्विक उष्मीकरण के कारण पेयजल संकट और बढ़ता चला जाएगा। अनियमित फसल चक्र होने से उत्पादन भी इस पर इसमें प्रभावित हो रहा है। तो हमारे स्वास्थ्य से लेकर हमारे पर्यावरण और साथ में हमारा जो आ, हमें जो भविष्य में जो नुकसान इससे दिखाई दे रहा है वो निश्चित रूप से मानव के लिए बहुत अधिक हानिकारक ये साबित होगा। अब इस ग्लोबल वार्मिंग को नियंत्रित कैसे कर सकते हैं? तो हमें ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कमी लाना चाहिए। इसके लिए वैश्विक स्तर पर प्रयास किए जाने चाहिए, किए भी जा रहे हैं, लेकिन और प्रयासों की आवश्यकता है ताकि ग्लोबल वार्मिंग को नियंत्रित किया जा सके। तो ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन को एक नियंत्रित दर में लाना बहुत ज़रूरी है। अधिक से अधिक हमें पौधारोपण करना पड़ेगा और वाहनों में हमें क्या करना पड़ेगा, न्यूनतम प्रदूषण करने वाले ईंधनों का उपयोग करना पड़ेगा और हम कम से कम वाहनों का, व्यक्तिगत वाहनों का उपयोग करें। और हम ये भी कर सकते हैं कि सामुदायिक रूप से जो परिवहन के साधन हैं उनका इस्तेमाल करें, या साइकिल जैसे कम जो बिना प्रदूषण करने वाले जो वाहन हैं उनका भी उपयोग करें। साथ में हम ऊर्जा के वैकल्पिक साधनों का, सौर ऊर्जा, पवन ऊर्जा आदि का उपयोग भी करें, तो इससे हम ग्लोबल वार्मिंग को नियंत्रित कर पाएंगे। धन्यवाद।